कंट्रोल एस करो।
सिंपल कंट्रोल क्योंकि क्योंकि डाउनलोड करके फ़ाइल नहीं बना।
हो रहा है क्या?
नो सर।
हाँ क्रिएट कलेक्शन करो मतलब एक फोल्डर क्रिएट होना चाहिए ना तो उस कलेक्शन के अंडर वो सेव होता है। तो उसका कुछ नाम दे दो।
टेस्टिंग आ नहीं रहा है सर हाँ,
हाँ उस पर क्लिक करो हाँ।
हो गया सर। सर उसको डाउनलोड भी कर सकता हूँ ना?
डाउनलोड नहीं कर सकते मतलब हाँ पोस्टमैन डाउनलोड करके आप चला सकते हो। मतलब एप्लीकेशन भी चलता है और आप ये से वेब बेस्ड भी चला सकते हो जैसे आपका फेसबुक का होता है देखो फेसबुक अपन ऑनलाइन भी चला सकते हो और ऐप डाउनलोड करके भी चला सकते हैं।
हाँ सर।
तो वैसे ही है ये।
सर तो इसका ये गिट से लेंगे ये ना?
गिट सब चीज़ पे यूज़ करना है गिट का भी यूज़ कर रहा है।
नहीं ये एप्लीकेशन जो है ना सर जो ये डाटा है वो वो कहाँ से लेके यहाँ पे टेस्ट करना है?
हाँ हाँ हाँ। कौन सा डेटा?
ये वाला।
जो अभी मतलब सर कॉपी करके हम डालें या फिर सेंड किए जो आया है ना सर।
वो डेवलपर देगा
अच्छा।
हाँ नहीं नहीं वो तो ऐसे ही रखना है ना उसको कुछ करना नहीं है आपको।
हाँ सर समझ गया।
ठीक है एक बार JSON और एक्सएमएल डॉक्यूमेंट का समझ गया था क्या आपको? मैं हम एक बार वो देख लेते हैं मैं स्क्रीन शेयर।
नहीं वो सर उसमें नहीं किए थे ट्राई सर।
ठीक है एक बार वो दो डॉक्यूमेंट का थोड़ा ओवरव्यू देख लेते हैं।
जॉनसन
तो ये क्या होता है हम जैसे टेक्स्ट लिखते हैं राइट जैसे अगर आपके पास कोई है तो हम क्या करते हैं एक टेक्स्ट लिखते हैं जैसे कहीं पे अगर टेबल बना लेते हैं कहीं पे टेक्स्ट लिख लेते हैं जैसे ये मैंने कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है राइट हम XML dot E file में ये लिख देते हैं। आपके यहाँ का वॉइस म्यूट कर देते ओके। तो तो वैसे ही एक डॉक्यूमेंट फॉर्मेट होता है जो सही से आपका डेटा रिप्रेजेंट करने के लिए हम यूज़ करते हैं तो उसको बोलते हैं जावास्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट नोटेशन। ओके वो हो गया JSON आपका। तो ये फ़ाइल फॉर्मेट करने से आपको क्या होता है कि डेटा अच्छे से आप लिख सकते हो और वो मशीन भी और आपके प्रोग्राम को भी वो इजीली समझ में आ जाता है। ओके तो स्टैंड फॉर ये हो गया जावा ऑब्जेक्ट नोटेशन। इसने किसने किया था? Douglas Crockford. Okay design for human मतलब ह्यूमन रीडेबल डेटा है ये। मतलब मशीन को भी अंडरस्टैंड करने में इजी जाता है और ह्यूमन आपको भी, हमको भी मतलब वो ओपन करने के बाद समझ जाता है उसमें क्या क्या लिखा हुआ है। ओके और डॉट डॉट JSON उसका फॉर्मेट होता है। जैसे हम कोई टेक्स्ट फ़ाइल लिखते हैं तो उसका डॉट टेक्स्ट फ़ाइल होता है राइट एक्सटेंशन वैसे इसका एक्सटेंशन रहेगा डॉट JSON ओके जो भी फ़ाइल आप लिखोगे तो उसके बाद जैसे ये ओके ये टेक्स्ट डॉक्यूमेंट है। तो डॉट टी एक्स टी इसके लास्ट में क्या होता है डॉट टी एक्स टी होता है। जैसे आप अगर प्रॉपर्टीज़ में जाओगे तो डॉट टी एक्स टी लिखा होता है। तो वैसे ही अगर आपका JSON ऑब्जेक्ट है, अगर प्रॉपर्टी में जाओगे तो उसका डॉट JSON लिखा होता है। तो उसके लिए मतलब एक जैसे हम नोटपैड वगैरह लिखते हैं राइट आपका नॉर्मल डेटा व्यू करने के लिए। बट और एक नोटपैड आता है नोटपैड प्लस प्लस करके। ओके आप ये डाउनलोड कर लेना। ये आपके नॉर्मल टेक्स्ट के लिए भी और JSON वगैरह देखने के लिए भी ये वाला एप्लीकेशन यूजफुल है।
जी sir.
ओके ये फ्री फ्री एप्लीकेशन होता है notepad plus plus.
Sir hello sir.
हाँ।
रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दिया सर।
हाँ रिकॉर्डिंग स्टार्ट है हाँ। ठीक है तो ये नोटपैड प्लस प्लस एप्लीकेशन है आप एक इंस्टॉल कर लो आपके यहाँ पे। वो आपके नॉर्मल टेक्स्ट विजिबल के लिए भी यूजफुल है। जैसे मैं अगर आप यहाँ पे ओपन करता हूँ ओके तो ये यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशन मैंने सेव भी नहीं किया तो भी ये फ़ाइल यहाँ पे ओपन रहती है। इसका मतलब बहुत मस्त एप्लीकेशन है। और आपका JSON वगैरह कुछ रहा तो भी वो अच्छे से फॉर्मेट में आपको यहाँ पे दिखता है ओके। तो इसका एक शॉर्टकट भी होता है तो मैं आपको बताता हूँ एक एक करके। तो वो ओपन करने के लिए आप मोस्ट ऑफ़ द टाइम ये नोटपैड प्लस प्लस ही यूज़ करो। ओके और हम जब पोस्टमैन में जब JSON फ़ाइल भेजते हैं तब आपके हेडर्स में ज़्यादा करके कंटेंट टाइप जो होता है एक एक की होती है मतलब आप कौन सा टाइप का डेटा भेज रहे हो सिस्टम को तो वहाँ पे JSON अगर भेज रहे हो तो एप्लीकेशन JSON लिखते हैं ओके। और अगर कुछ और जा रहा है तो जैसे application JSON S T X M L ये अलग अलग टाइप के होते हैं एप्लीकेशन XML और टेक्स्ट भी होता है शायद यहाँ पे। ओके टेक्स्ट वगैरह सब होता है। ये डिपेंड करता है और एक डेवलपर भी आपको प्रोवाइड कर देते हैं कि कौन सा एप्लीकेशन फॉर्मेट भेजना है। ओके।
ये अलग अलग यूज़ है इसके। वेबसाइट फॉर्मेटिंग के लिए सीरियलाइज और ट्रांसमिटिंग और स्ट्रक्चर डेटा डेटा कैसे होता है? नॉर्मल डेटा जैसे हम लिखते हैं यहाँ पे, ये इसमें कुछ स्ट्रक्चर नहीं है राइट कहाँ पे भी मैं कुछ भी ऐसे लिख रहा हूँ कि आपको पता नहीं चल रहा है ज़्यादा। बट जब JSON फॉर्मेट आता है, उसमें प्रॉपर स्ट्रक्चर होता है कि की वैल्यू के पेयर में हम उसको लिखते हैं। तो ये ज़्यादा करके JSON कहाँ यूज़ होता है कि एक जगह पे दूसरी जगह पे डेटा हमें ट्रांसफ़र करना है राइट जैसे हम एपीआई में कुछ डेटा यूज़र को भेजते हैं और वहाँ पे हम अगर ये करते हैं, चलाते हैं इसको तो सर्वर भी हमें कुछ डेटा देता है। तो डेटा भेजने के लिए और डेटा लेने के लिए हम इस फॉर्मेट, डेटा फॉर्मेट को लिए ज़्यादा करके यूज़ करते हैं। ओके, और मॉडर्न डे प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में भी ये ज़्यादा यूज़ होता है। तो इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है कि ये इजी टू रीड है, लाइट वेट है, मतलब ये अगर फाइल सेव करते हैं तो इसका ज़्यादा मेमोरी नहीं रहता है। जैसे टेक्स्ट फाइल हम वन के बी वन एम बी मतलब बहुत कम फॉर्म जगह पे ये स्टोर कर सकते हैं। और ये हम जावा के साथ भी यूज़ कर सकते हैं, अलग अलग कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के साथ इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये एक एग्जांपल हो गया, देखो ये वाला एक एग्जांपल है उसका। तो इसमें अगर हमें कोई बुक स्टोर करनी है तो ये बुक का इंफॉर्मेशन अभी देखो नोटपैड प्लस प्लस में मैं जाता हूँ, एक नया ओपन किया, यहाँ पे पेस्ट कर दिया। ओके, तो यहाँ पे देखना कि यहाँ पे एक बुक आ गया। ओके, फर्स्ट एंट्री है, इसका स्टार्टिंग और एंडिंग इससे होता है, राइट। और आप अगर इसको निकाल दोगे तो ये एरर दे देता है। अभी मतलब एरर तो प्रॉपरली एरर नहीं देता है, बट ये मोस्ट ऑफ द टाइम ये होता है कि स्टार्टिंग विथ इससे होना चाहिए। ओके, और उसके बाद ये नहीं है तो एटलीस्ट करली ब्रैकेट अपना स्क्वायर ब्रैकेट तो भी होने चाहिए, राइट। ऐसे ऐसे करके ज़्यादा करके फॉर्मेट इसका होता है। तो एक करली ब्रैकेट मतलब ये एक कुछ तो भी एक यूनिट है, ओके, मतलब ये कुछ तो भी रिप्रेजेंट कर रहा है। ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये बुक है। ओके, इसका की क्या है, बुक है। और बुक के अंदर क्या है, अगर हम करली ये वाला स्क्वायर ब्रैकेट यूज करते हैं, इसका मतलब है कि ये एरे है, मतलब इसमें बहुत सारे बुक आपको दिखने को मिल जाएंगे अगर ये आ रहा है तो। तो बहुत सारे मतलब कैसे, देखो यहाँ से यहाँ तक एक हो गया, उसके बाद सेमी कॉमा लगा है, यहाँ के बाद एक हो गया, मतलब ये दो सेट हो गए, ये एक बुक हो गया आपका और ये एक बुक हो गया। ओके, फिर उसके बाद एक बुक के अंदर क्या क्या दिया हुआ है, आईडी, लैंग्वेज, एडिशन और ऑथर, ये इंफॉर्मेशन यहाँ पे दी दी हुई है। तो आप और भी मतलब आपको अगर चाहिए तो आप और भी इंफॉर्मेशन इसमें ऐड कर सकते हो, अगर डिपेंड अपॉन अगर प्रोग्रामिंग चाहिए तो सब इसका बुक का सब्जेक्ट और टाइटल जो भी रहेगा वो भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। जैसे और एक डेटा अगर आपको ऐड करना है तो जैसे मैं कुछ भी एक ऐड कर देता हूँ। और इसके फॉर्मेट कैसे होता है, एक की और उसकी वैल्यू, की जैसे लैंग्वेज क्या है जावा, एडिशन क्या है थर्ड, मतलब ये की हो गया, ये इसकी वैल्यू हो गया। और आपको मोर देन वन लिखना है तो क्या करना है, आपको एक कॉमा यहाँ पे डालना है, कॉमा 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 कॉमा, और जो लास्ट होता है वहाँ पे आपको नहीं देना है, मतलब ये लास्ट है, इसको पता चल जाता है यहाँ पे कॉमा नहीं है, मतलब ये लास्ट है। वैसे भी यहाँ देखना ये कॉमा दे रखा है उन्होंने और लास्ट में नहीं है, ओके। और यहाँ पे ये स्क्वायर ब्रैकेट यहाँ पे चालू हुआ है, मतलब बुक यहाँ पे चालू हुआ है और यहाँ पे खत्म हो गया। और इसमें दो एंटिटी है, दो एरे, जैसे समझ लो कि बुक एक एरे है, एरे में दो चीजें रखी हुई है, एक ये वाला है और एक ये वाला है। अगर एक ही रखना था तो ये ऐसे हो जाता, ओके। और इसमें और एक ऐड किया है, हमें अगर और एक बुक ऐड करनी है तो यहाँ पे क्या करेंगे, कॉमा दे देंगे और यहाँ पे एक ऐड कर देंगे। देखा ये एक एलिमेंट हो गया, उसके बाद कॉमा आ गया, एक एलिमेंट हो गया, उसके बाद कॉमा आ गया, एक एलिमेंट है, अभी ये लास्ट है इसलिए कॉमा नहीं है। सेम ये की आ गया, इसके बाद कॉमा, ऐसे करके कॉमा सेपरेट करते हैं अगर मल्टीपल है तो ऐसे। तो ये ये फॉर्मेट आप दो चार बार देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि कैसे लिखा हुआ है, ओके। तो ये सिंपल वाला JSON फॉर्मेट हो गया। ठीक है, आफ्टर अंडरस्टैंडिंग ये लाइव डेमो देखते हैं इसमें क्या है। ये XML टाइप है, एच टी एम एल हेडर, फिर उसके बाद टाइटल। अभी मैं इसको प्रीव्यू करता हूँ। यहाँ पे क्या है, जावास्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट वन लिखा है, लैंग्वेज जावा, ऑथर ये, ओके, ऑथर ये ऐसे, मतलब उन्होंने ये वाला एक आपका JSON हो गया। देखो ये ये जो इतना लिखा हुआ है, एक आपका ये JSON है, मतलब देखो यहाँ पे मैं डालता हूँ इसको, ये इसी फॉर्मेट में है, जस्ट वो एक सिंगल लाइन में लिखा हुआ है। यहाँ पे इसमें इसमें दो एलिमेंट्स है, एक लैंग्वेज और एक ऑथर, ओके, इतना ही है। ऐसा समझ लो कि इतना जो, जो था वैसे ही एक था, मतलब यहाँ पे इतना यूज करना था इसलिए उन्होंने यहाँ पे एक, एक यहाँ पे डाल दिया और उसको एक वेरिएबल में स्टोर कर दिया, ओके, ऑब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट डॉट लैंग्वेज मतलब यहाँ पे देखो ये आ रहा है ऑब्जेक्ट डॉट लैंग्वेज, मतलब जावा यहाँ पे प्रिंट होगा, देखो यहाँ पे जावा प्रिंट हो गया। फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट डॉट ऑथर, ऑथर मतलब ये जो ऑथर था ये ऑथर यहाँ पे प्रिंट हो गया। तो वैसे उन्होंने और एक यहाँ पे एक JSON लिया है, वो भी सेव कर दिया उन्होंने।
तो ये जस्ट नॉर्मल एग्जांपल है, इसमें ज़्यादा कुछ देखने की ज़रूरत नहीं है, आपको कंफ्यूज ही करेगा ज़्यादा। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, सिंटैक्स। ठीक है, अभी मैंने आपको सिंटैक्स तो ज़्यादा करके बता दिया है। Require a name value pair, key value pair means name value pair, okay. और Curly,
Hello sir. Hello sir.
Yes,
Hello sir. Sir JSON को एपीआई में कैसे यूज़ करेंगे?
हाँ इसको
आप JSON पढ़ा रहे हैं ना सर, उसको एपीआई में यूज़ करना है।
नहीं नहीं, ए, मतलब ये एपीआई में यूज होता है। जैसे यहाँ पे हम कुछ रिक्वेस्ट भेजते हैं ना यहाँ पे डॉक्यूमेंट में, तो ये JSON डॉक्यूमेंट होता है।
Yes sir. Yes sir.
आप देख रहे हो कि इसका फॉर्मेट वैसे ही है कि की वैल्यू। तो आपको ये बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए अगर आप कहीं पे जाते हो तो आपको JSON बनाना पड़ेगा, अलग-अलग JSON अंडरस्टैंड करनी पड़ेगी। इसलिए आपको JSON का पता होना चाहिए कि ये डॉक्यूमेंट फॉर्मेट कैसे होता है कि इस, और इसमें जो डेटा दे रखा होता है उसको कैसे अंडरस्टैंड करें। अभी देखो यहाँ पे एक डेटा है, उसमें एक कोड आ गया, ये मैसेज आ गया, फिर डेटा है, डेटा एक यूनिट है, फिर डेटा के अंदर एरर है, ओके, और एरर का एक एरे है। तो अभी एरे में एक ही एलिमेंट है और वो उस एलिमेंट में हमें टाइप, फील्ड और डिस्क्रिप्शन दे रखा है। तो मतलब एरर का डिस्क्रिप्शन क्या हो गया, ये इनवैलिड। और एरर क्या है, इस पूरे इसमें डेटा के अंदर एरर है और एरर के अंदर उसका डिस्क्रिप्शन है, ओके। तो ये अंडरस्टैंडिंग के लिए ये इसका थोड़ा बहुत आप जब जाओगे रियल टाइम जब आप काम करोगे तो आपको JSON मिलेगा, उसका आपको अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए, ओके। तो ये नेम वैल्यू पेयर होती है, फिर उसमें ये ये नेम मतलब की और उसकी वैल्यू और सेपरेटेड बाय कोलन, ओके, ऐसे उसका फॉर्मेट है। कोई भी कोई भी डेटा लिखना है तो आप ऐसे लिखोगे डेटा। और लिस्ट ऑफ वैल्यू मतलब ये एरे, जहाँ पे एरे यूज करना है हमें वहाँ पे हम ये वाला यूज करते हैं। अभी डेटा टाइप क्या होता है इसमें, एक तो हम नंबर लिख सकते हैं, नंबर हम लिखते हैं तो डायरेक्टली नंबर लिख देते हैं। अगर स्ट्रिंग लिखना है तो हम उसको डबल कोट्स में डालते हैं। जैसे अगर यहाँ पे नंबर डबल कोट्स में भी डाल सकते हैं और नॉर्मली भी, सॉरी, नंबर डबल कोट्स में डाल सकते हो और विदाउट कोट्स भी आप नंबर लिख सकते हो, ओके। बट आपको अगर कोई स्ट्रिंग लिखना है कैरेक्टर वगैरह तो आपको डबल कोट में डालना पड़ेगा, ओके। और इस साइड में आप नंबर नहीं लिख सकते, ओके। इस की की में शायद ज़्यादा करके नंबर नहीं होते हैं, कभी कभी चल भी जाता है, but most probably left hand side में हम नंबर नहीं यूज़ करते। फिर बुलियन के लिए अगर लिखना है तो ट्रू फॉल्स हम डायरेक्टली लिख सकते हैं।
ट्रू फॉल्स ऐसे विदाउट डबल कोट्स। और एरे के लिए आपको यूज करना है ये, और वैल्यू can be string और ये ऑब्जेक्ट। अगर कोई ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट का मीन जैसे ये बुक है, बुक एक ऑब्जेक्ट हो गया, मतलब उसके अंदर बहुत सारे एलिमेंट आ गए। वाइट स्पेस मतलब स्पेस, नल मतलब एम्प्टी। ये थोड़ा एडवांस, इसके ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है। और आप नल वैल्यू भी डाल सकते हो, अगर किसमें कुछ वैल्यू नहीं है तो आप ऐसे नल भी डाल सकते हो। ओके, बट आप उसको ऐसे खुला नहीं छोड़ सकते, ऐसे अगर लिख दिया तो वो काम नहीं करता, एटलीस्ट नल। और अगर कुछ भी वैल्यू नहीं तो डबल कोट्स में अगर कुछ दे दो और कुछ ना दे दो, ऐसे भी कर सकते हो, बट आप उसको ऐसे नॉर्मल नहीं छोड़ सकते। ओके, ये हो गया ऑब्जेक्ट स्कीमा। ओके, और ये अगर आपका JSON हो गया और आप JSON को एक वेरिएबल में, जैसे हम इंटीजर वगैरह वेरिएबल बनाते हैं राइट, वैसे एक वेरिएबल में स्टोर कर सकते हो और उसको यूज कर सकते हो। जैसे अगर ये ऑब्जेक्ट बन गया, ऑब्जेक्ट डॉट बुक नेम अगर किया तो ये बुक का नाम हमें रिटर्न कर देगा। ऑब्जेक्ट डॉट प्राइस किया तो हमें ये प्राइस का नाम रिटर्न कर देगा, जैसे नेम, ईयर, ऐसे करके। तो ये इसका यूज कैसे करना है, बट आपको ये ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट कंसिडर कर सकते हो कि आपको कोई भी एलिमेंट चाहिए तो आप उसको एक्सेस कैसे कर सकते हो। जैसे आपको थर्ड बुक का ऑथर का नेम चाहिए, ओके, तो कैसे करोगे, बुक, ओके, और बुक के अंदर ये आ, कितना बुक है हमारा, थर्ड बुक है, ओके, तो मैं यहाँ पे तीसरा डाल, थ्री डाल दूंगा ऐसे, ये फर्स्ट सेकंड थर्ड, ओके। फिर उसके अंदर हमारे अगर ऑथर चाहिए तो डॉट लिख के हम ऑथर डाल देंगे, तो ये ऐसे मिल जाएगा। ओके, तो ऐसे थोड़ा बहुत आप अंडरस्टैंड कर सकते हो, इसकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। ओके, और इसका क्या होता है, स्कीमा भी लिखते हैं कभी-कभी, जैसे यहाँ पे अगर किसी को यहाँ पे नंबर ही चाहिए, ओके, जैसे एक एलिमेंट है तो यहाँ पे कंपलसरी अगर नंबर चाहिए, अगर मतलब यूज किसी को बताना है कि यहाँ पे नंबर ही आएगा, तो क्या करते हैं, ऐसे प्रॉपर्टी फ़ाइल भी रखती रहती है, उसमें ये बोल देते हैं कि डिस्क्रिप्शन मतलब आईडी के अंदर क्या आना चाहिए, ऐसे यूनिक आइडेंटिफाई नंबर, और इसका टाइप इंटीजर है तो इसमें इंटीजर जाएगा। नेम के यहाँ पे नेम मतलब प्रोडक्ट का नेम हम सेव करेंगे और उसके अंदर टाइप है, मतलब ये स्कीमा मतलब जैसे ये आपका JSON है, JSON में क्या स्टोर करना है वो किसी को बताना पड़ेगा, राइट, कि बुक का मीनिंग क्या है, आईडी का मीनिंग क्या है, लैंग्वेज का मीनिंग क्या है, ओके। तो ये बताने के लिए एक और एक डॉक्यूमेंट लिख सकते हैं, तो उस डॉक्यूमेंट को बोलते हैं स्कीमा, ओके, JSON का स्कीमा, ओके। ये उसका एक एक वैल्यू हो गया जिसमें कुछ स्टोर किया हुआ है रियल वैल्यू, और इस वैल्यू को अंडरस्टैंड करने के लिए उसके उसका एक स्कीमा बोलते हैं, उसमें सब दिया होता है कि कि क्या वैल्यू कहाँ पे, उसका मीनिंग क्या है, जैसे प्रॉपर्टीज में होता है सब कुछ, ओके। स्कीमा मतलब ये ये कुछ उसका दे दिया, उसका टाइटल क्या है, इस पूरे JSON का टाइटल क्या है, मतलब ये, ये क्या रिप्रेजेंट करता है, कुछ प्रोडक्ट रिप्रेजेंट करता है, ओके। प्रोडक्ट ऑफ कैटलॉग, किसी बुक का कैटलॉग है, ओके। उसके अंदर अभी प्रॉपर्टीज मतलब अभी क्या क्या है उसमें सब दे रखा है। आईडी का मीनिंग ये है कि इसका डिस्क्रिप्शन ये होगा और उसमें कौन सी वैल्यू से होगी, इंटीजर। नेम के अंदर स्ट्रिंग से होगा, प्राइस के अंदर टाइप है नंबर, मिनिमम वैल्यू उसकी जीरो चाहिए और मैक्सिमम एक्सक्लूसिव मिनिमम ट्रू। इसका मीनिंग देखना पड़ेगा, इसका कुछ इंपॉर्टेंस नहीं ज़्यादा। रिक्वायर्ड, कौन कौन सी वैल्यू रिक्वायर्ड है। अगर आप कहीं पे JSON में कुछ भेजते हो, ओके, तो आपको कैसे पता चलेगा कि क्वांटिटी में क्या जाना है, हाइट विड्थ में क्या जाना है और उसकी मिनिमम वैल्यू मैक्सिमम वैल्यू क्या होनी चाहिए, वो सब डॉक्यूमेंट JSON के स्कीमा में होती है, ओके। अगर आपको कोई डेवलपर देता है कि ये सैंपल वैल्यू दे देता है कि ये आपको एपीआई में भेजना है, ओके, बट इसका आप, अगर आपको पता नहीं चल रहा है कि यहाँ पे आईडी वैल्यू नंबर ऐसे कुछ लिखा हुआ है, तो यहाँ पे एग्जैक्टली भेजना क्या है, उसका यूनिट क्या है, वो सब आपको पता होना चाहिए, इसलिए उसको आप JSON का स्कीमा डॉक्यूमेंट उससे मंगवा सकते हो, ओके। तो वो आपको स्कीमा भी दे देगा और उसमें आपको ये सब डिस्क्रिप्शन मिलेगा कि आईडी का मीनिंग क्या है, उसमें कौन सी वैल्यू सेव करनी है, प्राइस का मीनिंग क्या है, उसका मिनिमम वैल्यू मैक्सिमम वैल्यू। यहाँ पे मतलब ये एग्जांपल है, इसके इसके अंदर और कुछ अलग अलग वैल्यूज जितनी आपको आ, मतलब अंडरस्टैंड करने के लिए चाहिए वो सब आपको वो दे देगा, ओके। यहाँ पे जैसे क्वांटिटी में कितनी वैल्यू चाहिए, मिनिमम जीरो, मिनिमम वन चाहिए, लेंथ कौन से, अभी लेंथ दे रखी है टेन, बट इसका फॉर्मेट क्या है, इंच में है, सेंटीमीटर में है और क्या है, वो सब कोई स्कीमा डॉक्यूमेंट होगा उसमें सब दे रखा होगा।
ओके, तो हाई लेवल पे आप जस्ट समझ लो, जब जब आप इस पे रियल वर्क काम करने जाओगे तब आपको इसको ज़्यादा समझ में आ जाएगा। ओके, अभी नेक्स्ट ये देख लेते हैं कि इसका ही पैरेलल और एक होता है, आ, उसको बोलते हैं XML. ओके, JSON डॉक्यूमेंट होते हैं, कुछ XML डॉक्यूमेंट होते हैं। तो XML डॉक्यूमेंट का फॉर्मेट उसको लॉन्ग फॉर्म है एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज। ओके, और अभी इसका कोई एग्जांपल देख लेते हैं। ये HTML जैसा ही होता है, XML extension dot XML use करते हैं। जैसे आ, हम यहाँ पे हमने देखा था कि लास्ट में डॉट JSON लिखते हैं, राइट? वैसे ही XML फाइल के लिए डॉट XML उसका ये होता है, फॉर्मेट होता है। यहाँ पे कहीं दे नहीं रखा है क्या? ओके, ये XML डॉक्यूमेंट है। अभी मैं ये ओपन तो नोटपैड प्लस प्लस में ही कर रहा हूँ। ओके, देखना यहाँ पे डॉट XML होगा। ओके, एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज। अगर मैं इसको ओपन करता हूँ, देखो इसका फॉर्मेट थोड़ा अलग है। यहाँ पे आपको XML लिखा हुआ मिलेगा और कुछ वैल्यूज है यहाँ पे, और उसके बाद और कुछ वैल्यूज यहाँ पे ऐसे आपको एक फॉर्मेट में मिल जाएगी यहाँ पे। ये बहुत बड़ा डॉक्यूमेंट है एक्चुअली, कोई छोटा सा देखता हूँ मैं, ये भी ठीक है, बट इसका भी हम देखते हैं कि ये इसमें वैल्यू कैसे स्टोर होती है। ओके, डॉट XML फॉर्मेट रहेगा। ये भी carry the data does not allows you to store the data irrespective of how it presented. Okay, same वही है JSON जैसा ही स्टोर कर डेटा स्टोर करते हैं और एक दूसरे को भेजने के लिए यूज करते हैं। तो ये ज़्यादा करके डब्ल्यू थ्री स्टैंडर्ड जो थी वर्ल्ड वाइड वेब का, तब स्टार्ट स्टार्ट में XML फॉर्मेट ज़्यादा पॉपुलर था, तो XML फॉर्मेट में वो भेजते थे। तभी इसका एक सैंपल जैसे है कि जैसे हम उसमें लिखते थे, अगर आपको कुछ छोटा सा स्टोर करना है तो आप देखो यहाँ पे कैसे स्टोर करोगे। इसी के साथ दिखाता हूँ आपको एग्जांपल। ओके, जैसे ऊपर का स्टोर किया था, इसमें ऐसे स्टोर करते हैं मैसेज। अब ये रेड में क्यों दिख रहा है, क्योंकि मैं XML JSON के डॉक्यूमेंट में ये वाला ओपन कर रहा हूँ ना, इसलिए वो ऐसे दिख रहा है, बट ठीक है। तो पहले मैसेज, फिर उसके बाद एक टेक्स्ट आएगा, ओके, फिर यहाँ पे उन्होंने कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है। ओके, जैसे टेक्स्ट के अंदर हेलो वर्ल्ड, और ये टेक्स्ट यहाँ पे क्लोज हो गया एचटीएमएल के जैसे। तो जहाँ पे जैसे आता था बुक, बुक के अंदर कुछ आईडी, वैसे ही मैसेज, मैसेज के अंदर टेक्स्ट है और टेक्स्ट की ये वैल्यू है हेलो वर्ल्ड। ओके, और कुछ अभी इसको ये, ये इसको टैग बोलते हैं, मैसेज टैग, ये ओपनिंग टैग और ये स्लैश दिया है तो ये क्लोजिंग टैग। ओके, तो अभी नेक्स्ट इसका देखते हैं सिंटैक्स। ओके, ये स्टार्ट ऐसे होता है, पहली लाइन पे आपको ऐसे मिलेगा क्वेश्चन मार्क एक्सएमएल और उसका वर्जन। ओके, अभी ये आपको रियल वाला एग्जांपल दिखाता हूँ। इसमें भी आपको मिलेगा क्वेश्चन मार्क एक्सएमएल, यहाँ पे देखो ऊपर वर्जन और उसका कोडिंग फॉर्मेट दे रखा होता है कि यू एफ टी एट वगैरह अलग अलग कोडिंग फॉर्मेट रहता है, आपको इतना ज़्यादा डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है। ओके, और ये क्लोजिंग टैग उसका एक्सएमएल क्लोज हो जाएगा यहाँ पे। ओके, क्वेश्चन मार्क और क्लोज। फिर उसके बाद आपका जो भी डेटा रहेगा वो आपका डेटा आप रिप्रेजेंट कर सकते हो, जैसे कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन, इसके अंदर कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन है, यहाँ पे ओपन हो रहा है, यहाँ पे क्लोज, मतलब इसके अंदर वाला पार्ट कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन के रिगार्डिंग है। और उसमें फर्स्ट क्या है, नेम, कंपनी और फ़ोन नंबर। ओके, नेम यहाँ पे स्टार्ट होगा, यहाँ पे एंड, उसके अंदर जो भी रहेगा उसका नेम, ये कंपनी का नेम और ये फ़ोन नंबर। ओके, ऐसे वाले फॉर्मेट में ये दे रखा होता है। तो ये क्या हो गया आपका, एक टैग हो गया। ओके, ये वैल्यू और ये क्लोज टैग, और उसके अंदर और, और एक चीज़ होती है, जैसे सिंटैक्स क्या होता है, टैग टेक्स्ट, दो वैल्यू लेके ले, देख ली हमने, ये टैग, ये टेक्स्ट और वैल्यू आप बोल सकते हो, टैग, टेक्स्ट और एंड, एंड टैग। ओके, और आपको अभी एट्रीब्यूट्स देखना है, अभी एट्रीब्यूट्स भी देखते हैं क्या होता है। ये सब नॉर्मल दे रखा है पूरा। ओके, अब ये वाला एग्जांपल देखो, टैग ए है और ये टैग यहाँ पे क्लोज हो रहा है, ये टैग, इसके अंदर कुछ वैल्यू, ओके, और ये क्लोज टैग। बट ये ओपन टैग के साथ आप देख सकते हो कि ए के साथ यहाँ पे कुछ वैल्यू दे रखी है, बी इक्वल टू कुछ, सी इक्वल टू कुछ, डी इक्वल टू कुछ। ओके, तो ये, ये हो गई उसकी एट्रीब्यूट्स। ओके, उसके साथ कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आपको भेजनी है, यहाँ पे आप टेक्स्ट भेज सकते हो, राइट, पर टेक्स्ट के साथ और कुछ भेजना है, जैसे आपने कुछ टेक्स्ट भेज दिया, जैसे समझ लो कि आपका नाम आपने यहाँ पे डाल दिया, ओके, बट वो नाम कैसे दिखना चाहिए, कि रेड में दिखना चाहिए, उसका फॉन्ट कैसे होना चाहिए, उसकी अलग अलग इंफॉर्मेशन आपको देनी है। अगर आपने यहाँ पे वेट भेजा है, ओके, किसी चीज़ का, तो वेट का फॉर्मेट क्या है, इंच में है या किसमें है, वो सब फॉर्मेट अदर इंफॉर्मेशन जो भी होगी वो आप यहाँ पे डाल सकते हो। ओके, और यहाँ पे आप कुछ भी की वैल्यू पेयर बना सकते हो।
उसका और एग्जांपल दे रखा है तो देख लेते हैं। देखो ये फॉर्मेट नॉर्मल हो गया, डॉक्यूमेंट प्रोलॉग एलिमेंट्स। XML के अंदर ऐसे अलग अलग चीज़ें आ सकती हैं, version, encoding format, stand alone, okay, version 1.0, ये अलग अलग कोडिंग फॉर्मेट्स है। हमने वहाँ पे देखा था कि UTF-8 use किया था, तो ये आप थोड़ा बहुत खुद से पढ़ सकते हो कि अलग अलग फॉर्मेट क्या होते हैं, बट ज़्यादा करके UTF-8 ही चलता है। ओके, स्टैंड अलोन यस और नॉट. इसके बाद टैग्स, अलग अलग टैग्स होते हैं, आप कौन से भी आपके खुद के टैग्स लिख सकते हो कि एड्रेस, ये आउटर एलिमेंट, इनर एलिमेंट, ऐसे कुछ भी खुद का जैसे आपको डेटा रिप्रेजेंट करना है वैसे आप लिख सकते हो। और उसके बाद एलिमेंट्स क्या होते हैं, ये एट्रीब्यूट हो गए आपके, और ये आपका एलिमेंट हो गया, एलिमेंट नेम। ओके, फिर उसके बाद एट्रीब्यूट्स देखते हैं, एट्रीब्यूट्स इन डिटेल कि ये, ये जो एलिमेंट नेम हो गया आपका टैग नेम, उसके बाद आप अलग-अलग एट्रीब्यूट्स दे सकते हो। ओके, तो एट्रीब्यूट्स के लिए क्या इम्पोर्टेंट है, जैसे ये देखो कैटेगरी फ्लावर्स, कैटेगरी ये जो आपको यहाँ पे मिलेगा इसके अंदर वो आपका एट्रीब्यूट होता है। ओके, और यहाँ पे देखना ये, ये प्लांट लिखा हुआ है, देखो ये प्लांट, बट लास्ट में स्लैश दिया रखा है। इसका क्या मीनिंग होता है कि यहाँ पे ये क्लोज हो गया, मतलब ओपन भी हो गया और क्लोज भी हो गया। जैसे यहाँ पे था प्लांट, यहाँ पे ओपन हुआ है और यहाँ पे क्लोज हुआ है, राइट। उसके अंदर आप कुछ टेक्स्ट लिख सकते हो, बट आपको उसी को वहीं पे ओपन करके क्लोज कर देना है। तो ये पूरा लिखने की जरूरत नहीं है आपको बाद में, जस्ट यहाँ पे स्लैश दे के क्लोज कर दिया। ओके, यहाँ पे नॉर्मल क्लोज किया था, यहाँ पे स्लैश दे के क्लोज किया, मतलब ये वाला क्लोजिंग टैग आपको वापस से लिखने की जरूरत नहीं है, जो भी इंफॉर्मेशन है वो इसी में प्रेजेंट है। ओके, ऐसे और एक मेथड होती है क्लोज करने के लिए। अगर इसमें आपको कुछ कमेंट लिखने हैं, मतलब अब जैसे जावा में हम कमेंट लिखते हैं, तो ऐसे आपको अगर कोई कोई कमेंट लिखना है तो आप एंगुलर ब्रैकेट देके यहाँ पे आ, जो एक्सक्लेमेटरी में जो मार्क होता है वो डाल के आप कमेंट लिख सकते हो, डबल डबल डॉट, ये फॉर्मेट है उसका यहाँ से, और इसके अंदर आप कुछ भी कमेंट लिख सकते हो यहाँ पे, और क्लोज करने के लिए ये वाला double dot double slash closing bracket, जैसे यहाँ पे ये वाला कमेंट है पूरा।
ठीक है, मतलब XML का बेसिक इतना ही है। आपको XML डॉक्यूमेंट अगर किसी ने दिया तो उसको अंडरस्टैंड करने के लिए, अभी अभी ये वाला डॉक्यूमेंट हम अंडरस्टैंड करने के लिए ट्राई करते हैं। ओके, तो इसमें ये वाला फर्स्ट तो XML है, ये डॉक्यूमेंट ये दिखाने के लिए उसका वर्जन वगैरह। तो सेकंड देखो यहाँ पे एक CON है, यहाँ पे उसने बोला कि सोप प्रोजेक्ट है, उसका आईडी ये कुछ है, उसका एनवायरनमेंट डिफॉल्ट नेम, इसका ये सोर्स, ऐसे बहुत सारी वैल्यूज। ओके, फिर उसके बाद एक एक करके चालू हो गया कि ये है डब्ल्यू एस एल टाइप, फिर उसके एलिमेंट, उसके बाद का स्कीमा उसका ऐसा कुछ है, स्कीमा के अंदर एलिमेंट्स है, एलिमेंट के अंदर कॉम्प्लेक्स, मतलब ये जो भी डेटा जिसको जो भी डेटा रिप्रेजेंट करना है फिर वो यहाँ के यहाँ से नीचे चालू हो जाते हैं उनका डेटा रिप्रेजेंट करने के लिए। देखो अभी एड्रेस का डेटा दिखाना है, ओके, तो कॉम्प्लेक्स टाइप एड्रेस नेम उसका एड्रेस है, एड्रेस के बाद उसने यहाँ पे एक और एक टैग दिख लिया, उसका नाम है सीक्वेंस। सीक्वेंस के अंदर बहुत सारा एड्रेस का टाइप, जैसे आईडी इक्वल टू ये हो गया, name, address one, address two, city, province, post code, contact, phone number, okay, सब सब इसने इस सीक्वेंस के अंदर लिखा, फिर उसको कॉम्प्लेक्स टाइप के अंदर लिखा, और कॉम्प्लेक्स टाइप का नेम क्या है, एड्रेस इन्फो है, एट्रीब्यूट, मतलब ये जो सब कुछ है वो वो एड्रेस रिप्रेजेंट करता है। ऐसे जो भी इंफॉर्मेशन उसको चाहिए वो अलग-अलग इंफॉर्मेशन वो एक-एक वैल्यू में लेता रहता है। ओके, ये आपको अलग-अलग फॉर्मेट मिल जाएंगे, और आपको अगर चाहिए तो जैसे सिंपल दिक्कत हूँ, यहीं पे आ गए वापस। और, और क्या होता है, जैसे अ, आपने कुछ XML, JSON, JSON और XML डॉक्यूमेंट आपके पास कोई है, ओके, और वो प्रॉपरली फॉर्मेटेड है, वो चेक करने के लिए भी ऑनलाइन कुछ टूल अवेलेबल होते हैं। जैसे अगर मैंने ये फॉर्मेट है, कहीं पे अगर मैं कॉमा भूल गया, ओके, तो आपको मतलब ये बहुत बड़े-बड़े डॉक्यूमेंट है तो आपको पता नहीं चलता है कि यहाँ पे कुछ मिस हो गया है या नहीं। जैसे आप ये वाला डॉक्यूमेंट देखोगे तो यहाँ पे अगर किसी ने कॉमा, अगर कहीं कहीं पे डबल कोट्स कुछ मिस कर दे, जैसे यहाँ पे उसने ये स्लैश मिस कर दिया, ओके, तो इस डॉक्यूमेंट में आप, आपको तो इजीली अंडरस्टैंड नहीं होगा कि कहाँ पे मैंने क्या मिस कर दिया है या नहीं। उसके लिए क्या होता है, ऑनलाइन पार्सर होते हैं, ओके, जैसे जैसे मैं डालता हूँ JSON validator, okay, online, okay, अगर मैं इसमें जाता हूँ तो यहाँ पे वो मुझे क्या करेगा, कोई भी एक JSON डालने को बोलेगा। अभी मैं यहाँ पे जो भी सैम्पल JSON था मेरा ये वाला डाल देता हूँ।
मैं बोलता हूँ इसको वैलिडेट JSON यहाँ पे। ओके अभी इसने बता दिया कि कुछ तो भी एरर है लाइन नंबर टेन पे। पार्सर एरर लैंग्वेज एक्सपेक्टेड कुछ तो भी चाहिए उसको नंबर और कुछ तो भी। लाइन नंबर टेन मतलब यहाँ पे एरर है मतलब आप कंसिडर कर सकते हो कि ये पूरा का पूरा एक एलिमेंट है। तो थोड़ा ढूँढने के बाद पता चला कि यहाँ पे कॉमा मिसिंग है। ओके फिर मैंने क्या किया? पार्स किया। वैलिडेट JSON यहाँ पे भी मिसिंग है, हमने ये निकाल दिया था। वैलिडेट JSON ओके अभी उसने बोल दिया कि ये वैलिड JSON फॉर्मेट है। मतलब अभी ये वैलिड हो गया मतलब ये सही से अपने फॉर्मेटिंग इसका सही है। ओके ये हमें फॉर्मेट चेक करने के लिए ऑनलाइन अलग अलग यूटिलिटी प्रेजेंट होती है। जैसे JSON के लिए था, वैसे ही XML वैलिडेटर रहते हैं। तो आप कुछ XML डॉक्यूमेंट डालोगे उसमें तो आपको ये चेक करके देगा कि ये सही XML है या नहीं है। ओके। तो ये ये दो चीज़ें आपको जब आप किसी भी प्रोजेक्ट में काम करोगे तो आपको कुछ डेटा वगैरह लेना है, देना है तो JSON फॉर्मेट में XML फॉर्मेट में आपको डेटा मिलेगा तो अब आपको ये काम आएगा कि आपको इजीली अंडरस्टैंड हो जाएगा कि ये डेटा कैसे रिप्रेजेंट हुआ है इसमें।
XML है सर XML हैवी जा रहा है।
हाँ XML थोड़ा हेवी है और हमने थोड़ा ही देखा था उसको। आप आ, मैं और इसका सैंपल देखता हूँ कि सिंपल वाला एग्जांपल चाहिए था मेरे पास अब अभी एक मिनट। सोप यूआई के अंदर होगा इसमें भी है वैसे। ठीक है कंसिडर करो कि ये एग्जांपल है ओके। इसमें जो फ़र्स्ट वाला पार्ट था XML वाला वो लिखा हुआ नहीं है वो चल जाता है कहीं कहीं पे वो कंपलसरी नहीं रहता है। ओके अभी ये ये एक हो गया सोप मतलब ये फ़र्स्ट वाला लाइन हो गया। जैसे हमने रिप्रेजेंट किया था JSON में कुछ डेटा तो वैसे यहाँ पे देखो ये ये यहाँ पे जो लिखना होता है वो हर एक अलग अलग लोग अलग अलग कुछ लिखते हैं ओके। और यहाँ पे भी ये पूरा आपका एक एलिमेंट हो गया। इसके अंदर उसने बोला कि यहाँ पे मैं हेडर लिखूँगा। हेडर के अंदर उसके ओरिजिन्स वगैरह, फिर उसके बाद ये आ गया उसका बॉडी ओके। फिर बॉडी में उसको कुछ एड्रेस वगैरह लिखना है। तो ये जैसे हमने बुक देखा था बुक के अंदर अलग अलग ये था, फिर इसके अंदर ये, फिर उसके अंदर एड्रेस, फिर एड्रेस के अंदर नेम, कंपनी, डिपार्टमेंट, ओके। तो ये एड्रेस यहाँ पे चालू हुआ था और इसका क्लोजिंग कहाँ पे है, देखो यहाँ पे क्लोज हो रहा है, मतलब इसके अंदर यहाँ से लेके यहाँ तक। हाँ, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पे देखो ये कैसे दिखता है, पूरा ऐसे दिखेगा। ओके, अभी देखो एड्रेस का फील्ड, ओके, ये एड्रेस यहाँ पे चालू हुआ था, यहाँ पे भी, यहाँ पे खत्म हो रहा है। ओके, फिर उसके अंदर जो भी रहेगा वो सब एड्रेस के रिलेटेड इंफॉर्मेशन रहेगी। तो नेम, कंपनी, डिपार्टमेंट, अलग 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 जो भी एड्रेस के रिलेटेड इंफॉर्मेशन है सब इसके अंदर है। ओके, तो यूजर को पता चलता है कि जो भी लिखा हुआ है इसके अंदर वो एड्रेस है। ओके, फिर एड्रेस किसका है, एक शिपमेंट का एड्रेस है और शिपमेंट में ये कोई जो, जो पार्सल और शिपमेंट भेज रहा है उसका ये एड्रेस है, सेंडर एड्रेस। ओके, सेंडर के अंदर एड्रेस आ रहा है। यहाँ पे थोड़ा क्या होता है, अगर मैं यहाँ पे कुछ भूल जाता हूँ, ये एड्रेस को ऐसे आ-, आगे कर देता हूँ तो जल्दी से पता नहीं चलता, इसमें फॉर्मेटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, और यहाँ पे जहाँ पे चालू हो रहा है और जहाँ पे खत्म हो रहा है, इसका फॉर्मेटिंग के लिए आपको ज़्यादा ध्यान देना होता है। ओके, अभी एड्रेस यहाँ पे चालू है, एड्रेस के अंदर ये, फिर शिपमेंट, फिर ये क्या है, क्रिएट शिपमेंट, मतलब ये पार्सल तैयार करना है यहाँ पे इसका। अभी क्रिएट शिपमेंट के अंदर मैं जाता हूँ तो एड्रेस छोड़, छोड़ने के बाद ये सेंडर का एड्रेस हो गया ऊपर वाला, ये नीचे वाला हो गया रिसीवर का एड्रेस जहाँ पे आपको भेजना है। फिर उसके अंदर भी सेम एड्रेस, फिर एड्रेस के अंदर भी सेम सब कुछ जो हमने स्टार्ट में देखा था। और ये क्लोज कहाँ हो रहा है, यहाँ पे क्लोज हो रहा है। ओके, फिर उसके बाद कोई टैक्स लग रहा है या नहीं, फिर पैकेज इंफॉर्मेशन मतलब जो पार्सल जा रहा है, फिर पार्सल के बारे में इंफॉर्मेशन। अभी पार्स-, पार्सल इंफॉर्मेशन यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है और ख़त्म कहाँ पे हो रहा है, यहाँ पे ख़त्म हो रहा है। पार्सल इंफॉर्मेशन देखो यहाँ पे थोड़ा छोटा कर देता हूँ, आपको दिख जाएगा। ओके, पार्सल इंफॉर्मेशन यहाँ पे ख़त्म होगा। फिर उसके अंदर क्या क्या दिया है उसने, अलग अलग चीज़, पार्सल इंफॉर्मेशन, सर्विस आईडी, उसका डिस्क्रिप्शन, उसका total weight, unit of weight L B, okay, फिर उसके बाद उसका प्राइस क्या है, ओके, फिर उसके बाद वेट क्या है, वेट की वैल्यू, वेट का यूनिट, लेंथ की वैल्यू, लेंथ का यूनिट इंच, वैसे ही सब कुछ जो इन्फॉर्मेशन होती है वो ऐसे एक एक करके दी जाती है। ओके, तो आपको अगर कोई अमेज़न भी, भी पार्सल आता है तो अमेज़न का जो डेटा होता है बैकएंड में ऐसे ही सेव होता है। ओके क्योंकि ये सिंपल फॉर्मेट है और खूब बहुत छोटे इसमें वो सेव हो जाता है कम कम मेमोरी में। ओके जस्ट उसका फॉर्मेटिंग हमें पता होना चाहिए कि वो कैसे होता है और वही इंफॉर्मेशन वो यूआई पे दिखा देते हैं आपको। ओके अंडरनीथ वो इंफॉर्मेशन आपको ऐसे कुछ फॉर्मेट में आती है। एक तो JSON में आएगा ऐसे इसमें, नहीं तो फिर वो एक्सएमएल में आएगा बैकएंड में। तो आपको कहीं पे भी बैकएंड में डेटा भेजना है एक एक जगह पे दूसरी जगह पे, जैसे सर्वर को आपके मोबाइल पे भेजना है सर्वर क्लाइंट को, तो वो ऐसे फॉर्मेट में भेजा जाता है। ठीक है, आप अगर कोई और एग्जांपल देखोगे ऑनलाइन वगैरह, जैसे देखो ये बुक का रिलेटेड इंफॉर्मेशन है, कैटेगरी उसके अंदर बुक, एक बुक हो गया, फिर उसके बाद सेकंड बुक। अभी यहाँ पे जैसे हमने JSON में देखा था, हमें एरे रिप्रेजेंट करना बहुत इजी था। हमने ये वाला एलिमेंट डाल दिया, एक बार ही बुक लिख लिया यहाँ पे, और इसके अंदर हमने तीन एलिमेंट डाल दिए। बट एक्सएमएल में थोड़ा मुश्किल होता है। यहाँ पे देखो एक बुक यहाँ से स्टार्ट किया, यहाँ पे एंड हो गया, और एक बुक ला चाहिए हमें, और एक बुक लिखा, उसका आईडी लिख लिया, वो यहाँ पे क्लोज हो गया। ऐसे बुक बहुत सारे हो गए। तो यहाँ पे एरे पता नहीं चलता जल्दी से कि ये एरे है या नहीं है। अगर दो तीन एक ही एलिमेंट होता था तो अगर एक ही बुक होता है इसमें तो हमें पता ही नहीं चलता कि ये बुक का एरे है, मतलब बहुत सारे बुक है। ओके, तो थोड़ा बहुत एडवांटेज डिसएडवांटेज होता है हर एक फॉर्मेट का। बुक और उसके अंदर ऑथर, टाइटल, ओके, तो ये एक आपके लिए अच्छा है समझने के लिए JSON फॉर्मेट। और ये आप JSON यहाँ से पढ़ लो, थोड़ा बहुत आप भी ऑनलाइन जाके पढ़ लेना इसमें। ओके
Okay sir. Okay
ठीक है, आज के लिए देखते हैं। और आप आ, कल कुछ डाउट वगैरह होगा तो आप बोलना, फिर उसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे। मोस्ट ऑफ the like आपका कवर हो चुका है पॉइंट्स, और ऐसे ही पॉइंट जो मतलब छोटे मोटे होते हैं और नॉर्मल सिलेबस में नहीं आते हैं तो वो हम कवर करते हैं। और आपको ये मतलब आप रिज्यूम में भी डाल सकते हो आपका ये XML JSON डॉक्यूमेंट, जहाँ पे हम डालते हैं ना कि जावा पता है, मतलब लैंग्वेजेस वगैरह, वैसे ही आप वहाँ पे XML JSON थोड़ा बहुत डाल सकते हो, बोलना कि थोड़ा बहुत पढ़ा है, पोस्टमैन का डाल सकते हो, एपीआई टेस्टिंग का थोड़ा बहुत डाल सकते हो। ओके, तो मतलब आपका रिज्यूम और स्ट्रांग होता रहेगा उसमें। ठीक है, आ, कल मिलते हैं फिर। Okay, bye.
Okay sir.